हाय गाइस, मैं UMANATH SINGH और आप लोग का अपनी यूट्यूब चैनल CAREER POINT में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो आइए आज मैं आपको amazing Hindi to English translation बताऊंगा दोस्तों। ऐसे ऐसे ट्रांसलेशन बताऊंगा जिससे सब लोग फंस जाते हैं। अगर आप इंग्लिश पढ़ते हैं तो कोई आके पूछ देता टपक जाता है कि बताओ बड़ा इंग्लिश पढ़ने वाले हो तो इसको अनुवाद करके बताओ। तो ऐसे ही ट्रांसलेशन में बताऊंगा जो सब फंस जाते हैं, नहीं जवाब दे जाते हैं, तो आप वो सीख लेंगे तो आप अपना क्या दूसरों का ही चेकअप करना शुरू कर देंगे। तो आइए ऐसे ट्रांसलेशन की जानकारियाँ लेने के लिए मेरे साथ पूरे वीडियो देखिए, पूरे समय तक जमे रहिए। तो आइए देखते हैं पहले ट्रांसलेशन। जैसे है घोड़ा सड़क पर अड़क कर भड़क गया, आ, और जैसे रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना सीखो, आ, तंग घोड़ा तंग गली में तंग सवार को तंग किया। ऐसे से मैं दस ट्रांसलेशन आज आपको मैं कराऊंगा और पूरा स्किप किए बगैर पूरा एक एक आप देखिए। और चैनल में नए हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन आएगा उसको दबा दीजिए ताकि समय पर आपको मेरी वीडियो मिल सकते है और आप हमें वीडियो को देख सके दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं हम शुरू से। आइए तो जैसे अब ये ट्रांसलेशन है इसको देख लेते हैं। जैसे ये हो गया घोड़ा सड़क पर अड़क कर भड़क गया, तो इसका क्या हो जाएगा, तो घोड़ा की इंग्लिश तो आपकी हो जाएगी the horse, the horse. आप देखो सड़क पर अकड़ कर कहो या अड़क कर, एक ही बात है। अकड़ की क्या होती है, एयर्स होती है। The horse ears, ears and, और भड़कना क्या होता है, फ्लेयर्ड होता है, flare, F L A R E D, flared. देखिए पास्ट इंडिपेंडेंट था, फ्लेयर्ड हो जाएगा, फ्लेयर्ड अप एक ही साथ रहेगा। ये आपका क्लॉज है, फ्रेज है, flared up on the, on the road. इस तरह से हम इसको करेंगे। इसी तरह से अभी आगे बहुत सारे बता रहे हैं, देखते रहिए। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। हमारा पहला सेंटेंस है गया गया गया, इसमें तीन गया है। तो पहला गया नाम है आदमी का, और दूसरा गया जो है स्थान का नाम है, तीसरा गया आ, क्रिया हो गई। तो इसका क्या हो जाएगा आपका, गया वेंट टू गया। इसी तरह से जैसे कह दिया राम दिल्ली गया, राम वेंट टू दिल्ली, इस तरह से सभी आप इसी तरह से बनाएंगे। आइए नेक्स्ट देखते हैं, किस किसने किस किस को किस किसकी पार्टी में किस किया। तो आइए इसका देखिए, किस किसने मतलब हु हो गया, किस किस को मैंने हुम हो जाएगा, किसकी पार्टी हुज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका क्या, who kissed whom in whose party, who kissed whom in whose party. तो मैं समझता हूँ ये भी ठीक है, समझ में आ चुका होगा, तो अच्छे से रट लीजिए। ये आपका अनुप्रास अलंकार भी इसमें हो गया। देखिए किस किस सब आए हैं इसमें, तो अनुप्रास अलंकार भी है। तो आइए नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है। तो अगला हमारा है तंग घोड़े ने तंग गली में तंग सवार को तंग किया। तो ये भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, अक्सर ये पूछ देते हैं सब ये भी। तो आइए देखते हैं इसको क्या है। तंग घोड़े मतलब डिस्टर्ब हॉर्स होगा, मतलब परेशान है, तंग है। तो ये हो जाएगा क्या, a disturb horse teased a disturb rider in a narrow street. तंग गली मतलब बहुत पतली गली जो हो उसको हम क्या कहते हैं, तंग गली कहते हैं। तो नैरो होता है, नैरो मतलब पतला होता है बच्चों। तो ठीक है, अगला देखते हैं। तो अगला हमारा है घसीटा ने घसीटा को घसीटा के घर तक घसीटा। तो इसमें पहला जो घसीटा क्या हो गया, नाम हो गया, दूसरा घसीटा भी नाम हो गया, और तीसरा घसीटा जो है वो भी नाम है, उसका घसीटा लास्ट में जो है वो आपका क्रिया हो गया। तो घसीटना को क्रिया कहते हैं अंग्रेजी में, ड्रैग कहते हैं। ड्रैग मतलब घसीट के ले जाने होता है। तो ये आपका ट्रांसलेशन इसका क्या हो जाएगा, Ghasita dragged Ghasita to Ghasita's house. Ghasita के आ, का घर है ना, के घर तक, का के की के अंग्रेजी क्या हो गया, अपोस्ट्रोफी एस लग जाएगा, तो हो जाएगा Ghasita dragged Ghasita to Ghasita's house. तो ऐसे हो गया, ठीक है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। घोड़ा सड़क पर अड़क कर भड़क गया। तो अड़क सब बोलते हो, लेकिन अड़क नहीं मतलब अकड़ कर भड़क गया। अकड़ मतलब कि हिनातना ही करता है, तो क्या हो गया, अकड़ गया। और भड़क गया मतलब भड़कना, तो अकड़ना की अंग्रेजी क्या होती है, एयर्स होती है, और भड़कना का फ्लेयर्ड होता है, तो ये हो जाएगा the horse ears and flared, flared मतलब भड़क गया ऑन the road. ठीक है, तो एक बार फिर देख लीजिए इसको क्या हो जाएगा, घोड़ा सड़क पर अकड़ कर भड़क गया, मतलब घोड़ा सड़क पर अड़क कर भड़क गया। The horse ears and flared up on the road. तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, ये अक्सर सब पूछते हैं, रट लीजिए, लिख लीजिए अच्छे से। तो नेक्स्ट पर चलते हैं, ठीक है। तो सजना है मुझे सजना के लिए, तो ये भी गाना है, बहुत ही प्यारा, मेरा भी फेवरेट गाना है। तो इसमें सजना है मतलब कि आपको तैयार होना है, रेडी होना है। और मुझे मतलब मैं सजना मतलब जो लवर है, प्रेमी है, पति है, बॉयफ्रेंड है, वो आपका सजना हो गया। तो आइए क्या हो जाएगा, I have to be ready for my lover. अगर सजनी होती तो क्या होता, बेलोड होता। तो यहाँ लवर सजना है मतलब लवर हो जाएगा। I have to मतलब मुझे बी रेडी मतलब तैयार होना है, जब ना है नहीं है तो उसके लिए क्या लगेगा, हैज़ टू have to लगता ही जानते हो। तो रेडी मतलब तैयार होना, फॉर my lover मतलब अपने सजना के लिए। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है। तो आगे है रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना। ये भी हमारा बहुत ही प्यारे गाना है, बहुत सुनता हूँ इसको भी मैं। तो आइए इसमें देखिए रोते रोते दोहराया गया है, तो इसके लिए मैं पहले वीडियो डाल चुका हूँ। तो उसके लिए क्या होगा, व्हाइल लगाकर मुख्य क्रिया में आईएनजी लगा देना बच्चों। और उसके बाद दोनों सेंटेंस एक ही तरह है। तो पहले रोते रोते हंसना सीखो, तो क्या हो जाएगा, लर्न सीखना क्या होगा, learn laughing while you are crying. और दूसरा हो जाएगा हंसते हंसते रोना सीखो, तो learn crying while you are laughing. तो क्राइंग मैंने चिल्लाना भी होता है, रोना भी होता है। आप विप भी कर दोगे तो कोई गलत नहीं होगा। Learn laughing while you are weeping, learn weeping while you are laughing. तो दोनों सही है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट पर नजर डालते हैं। नेक्स्ट है सपना ने सपने में सपना देखा। अब जैसे वो गया गया का था उसी तरह से ये भी है। पहला सपना नाम हो गया, सपना ने सपने में जो सपना रात को आप सोच के देखते हैं वो हो गया। सपना देखा मतलब सपना देखा, जो सपना देखते हो नाउन हो गया, तो ये हो जाएगा Sapna saw a dream in the dream. सपना ने सपने में सपना को देखा, तो ये भी आपका अनुप्रास अलंकार हो गया यहाँ पर भी। तो मैं समझता हूँ ये भी क्वेश्चन अच्छा रहा होगा, समझ में आ गया होगा, अनुवाद कर सकते हैं बच्चों। तो इसको एक बार फिर देख लीजिए क्या है, Sapna saw a dream in the dream. तो देखिए सपना सा अ ड्रीम, यहाँ पर एक सपना देखा, दूसरे में द लग गया ड्रीम में, क्योंकि वो आ, सपना आपका नाउन हो गया। और ये आपका आ, ए लगा है, ये आपका इंडिफिनिट है, वो डिफिनिट हो गया, क्योंकि वो सपना आपका देखते हो जानकारी है, इसलिए वहाँ पर हम क्या लगा दिए, द ड्रीम हो गया। तो समझता हूँ तो ये भी आप देख याद कर लिए होंगे, लिख चुके होंगे। सपना ने सपने में सपना देखा, Sapna saw a dream in the dream. तो ठीक है गाइज, तो चलते हैं, आप समझते हैं, समझ में आ गया होगा। तो अगले पर इसकी पर नज़र डालते हैं। तो अगला शब्द हमारा है क्या कि चवन्नी घिसते घिसते घिस गई। तो ये चवन्नी मतलब पच्चीस पैसा होता है, पहले चलता था बंद हो गया। तो इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, पेनी कहते हैं। बहुत छोटा पैसा ये अंग्रेजों में जमाने में चलता था पेनी, तो उसको हम क्या कहते हैं, चवन्नी कहते हैं। घिसते घिसते मतलब रगड़ते रगड़ते स्केच करते करते ख़त्म हो गई। तो ये जब कहते नहीं बहुत मेहनत करते हो तभी काम नहीं हो पाता है, तो कहते हैं चवन्नी घिसते घिसते घिस गया, सब कुछ हो गया, तुम्हारा कुछ उखड़ा नहीं। तो इसका क्या हो जाएगा, ये भी आप पूछ लो किसी से, फंस जाएंगे सब। The penny scratched while scratching. देखिए घिसते घिसते दो बार आया है, इसलिए वाइल लगा करके उसमें स्क्रैचिंग I N G जोड़ देना है बच्चों, इस तरह से हो जाएगा। तो ठीक है, तब ये समझ गए होंगे इसको भी। तो एक बार फिर दोहरा लेते हैं, चवन्नी घिसते घिसते घिस गई, ये आपका पास्ट इंडिफिनिट टेंस है बच्चों। तो ये क्या हो जाएगा, the penny scratched हो जाएगा, और फिर वाइल लगाकर दूसरा स्क्रैचिंग करेंगे क्योंकि घिसते घिसते है, तो ये आ जाएगा इस तरह से इसको, the penny scratched while scratching. तो ठीक है गाइज, तो समझता हूँ आ गया होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट पर नज़र डालते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्या है देखते हैं क्या है ये। तो आइए दोस्तों, अब देखिए आ गया मैं, मैं यूं गया यूं आया। बोलते हो ना कहीं से अगर मैं जल्दी जाना होता जल्दी तुरंत आते हो, मतलब ये फ्यूचर टेंस में वर्क होगा। अभी जाओगे फिर आओगे ना तो फ्यूचर में हुआ ना, लेकिन देखने में लग रहा है आया या ई आ गया तो पास्ट इंडिफिनिट लगा है, लेकिन ये पास्ट इंडिफिनिट नहीं है, ये क्या है आपका फ्यूचर टेंस है। तो क्या हो गया इसका बच्चों, तो इस तरह से टेंस में कंफ्यूज मत होइएगा, ये कि पास्ट टेंस में हम लगा देंगे। जैसे अभी यहाँ पर खड़े हो आप तो कह रहे हो भैया मैं गया यूँ आया, मैं लिखा यूँ लिख दिया, सब कुछ कर दिया फटाफट। तो यूँ गया यूँ है मतलब कि तुरंत गया तुरंत आ गया, एक नज़र चल भटकते ही झपकते ही आप आ गए। तो, तो यूँ का अंग्रेजी मतलब तुरंत का क्या होता है, फ्लैश होता है। फ्लैश मतलब चकाचौंध तुरंत। तो हो गया आपका I shall be back in a flash.
याद हो जाए, ठीक है। तो I shall be back in a flash. तो बहुत ही मजाक मज़ेदार ये भी है, आप ये लोग रोज बोलते हो। तो चलते हैं नेक्स्ट पर नज़र डालते हैं, ठीक है। तो अगला है दोस्तों मेरा, सिंदूर ही सुहाग है। ये भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। इसका जो दिमाग लगा के आपको अर्थ निकाल करके उसके बाद अंग्रेजी आपको बनानी होगी तभी सही होगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। सिंदूर को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? वर्मिलियन कहते हैं। और सुहाग मतलब पति का जो हस्बैंड होता है, पति होता है पत्नियों का, वही क्या होता है, सुहाग उसका होता है हस्बैंड ही। तो उसको हम क्या कहते हैं, तो ये आपका हो गया vermilion is the best luck of women, मतलब औरतों का सबसे अच्छा तकदीर कौन होता है, उसका पति ही तकदीर है उसका ना, उसका पति ही उसका नसीब है। तो सबसे अच्छा तकदीर, सबसे अच्छी नसीब औरतों का उसका पति होता है, पति उसका सब कुछ है, करना है। तो इसलिए हो जाएगा vermilion is the best luck of women, मतलब सिंदूर ही सुहाग है। तो ये सब क्वेश्चन आप पूछ करके दूसरों को फंसा देखेंगे, जो दूसरे आपसे पूछते हैं उनसे ये सब क्वेश्चन पूछ के उनको ही। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी इसे कमेंट में ज़रूर कीजिएगा कैसी रहे, और पसंद आई मुझे उम्मीद है बहुत अच्छी लगी होगी, तो इसके लिए एक लाइक मार दीजिए। चैनल में नए हो, सब्सक्राइब नहीं की हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और अपने दोस्तों में फटाफट इतना शेयर कीजिए, इतना शेयर कीजिए कि सभी तक पहुंच जाए, आप अपने तक सीमित मत रखिए और दूसरे लोग भी इसको सीख सकें। और बेल आइकन दबा दीजिए। और हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. पर अगली वीडियो कुछ नया लेकर मिलते हैं, तब तक के लिए take care, bye bye, see you and have a nice day.